Good morning students. Today we will do worksheet 3. A part, go through the information given in the notice and answer the questions that follow. नीचे एक नोटिस दिया गया है और उसी से आपको नीचे दिए गए क्वेश्चंस के आंसर देने हैं। तो यहाँ पर नोटिस कैसे लिखा जाता है उस पैटर्न को भी हम बता सकते हैं। अगर ये हमारे स्कूल का नोटिस है तो सबसे पहले हम स्कूल का नाम लिखेंगे, जैसे इसमें लिख रखा है government senior secondary school Ambala. जगह का नाम जो हम लिखेंगे उसको हम कैपिटल लेटर्स में लिखेंगे और उसके बाद लिखेंगे बड़ा-बड़ा जो विजिबल हो नोटिस वर्ड, वो भी कैपिटल लेटर्स में होगा। और उसके बाद लेफ्ट साइड जो उस दिन की डेट होगी वो पुट डाउन करेंगे। तो यहाँ पर 12 अक्टूबर 2022 डेट पुट डाउन की गई है। और फिर जो टॉपिक होगा कि नोटिस जिस भी बारे में है, टॉपिक को यहाँ पर हम बोल्ड लेटर्स में मिड पार्ट में राइट डाउन करेंगे, जैसे यहाँ पर किया गया है स्पोर्ट्स बैग फाउंड। इसमें जितने भी वर्ड्स आए उनका फर्स्ट लेटर कैपिटल यहाँ पर दिया गया है, तो आप भी ऐसे ही फर्स्ट लेटर को टॉपिक में कैपिटल रखेंगे। नेक्स्ट, अब बीच में हम बॉडी रखेंगे और बॉडी को हम स्टार्ट करेंगे लेफ्ट से। जैसे यहाँ पर अब इसकी बॉडी को हम पढ़ेंगे, ये बॉडी दिया गया है। It is brought to the notice of students of the school that I found a sports bag in the school ground yesterday. आपके नोटिस में लाया जाना है कि कल मुझे स्कूल ग्राउंड में एक स्पोर्ट्स बैग मिला। It is red in colour, यह लाल रंग का है। Anyone who has lost it, जिस किसी का भी गुम हुआ है, can collect it from the undersigned during recess after describing the constituents items in the bag. जिस किसी का भी ये गुम हुआ है वह इसे नीचे जो हस्ताक्षर दिए गए हैं उससे रिसेस के दौरान इस बैग में जो सामान है, जो आइटम है, उसके बारे में बताकर ले सकता है। तो यहाँ पर फिर हम ये बॉडी लिख चुके हैं और इसके बाद हम यहाँ पर अंडरसाइंड में क्या करेंगे, जिस भी बंदे को यहाँ पर ये सामान मिला है उसका नाम लिखेंगे। तो यहाँ पर राजकुमार दिया हुआ है कौन सी क्लास से है ये? Class 8th से है। और उसके बाद कहाँ पर मिलेगा ये? Room number 103 B wing में ये मिलेगा। तो यहाँ पर ये पूरा एड्रेस राइट डाउन करेंगे। एड्रेस जो हम राइट डाउन करेंगे लेफ्ट साइड में होगा और सभी वर्ड्स के जो फर्स्ट लेटर होंगे वो हमारे कैपिटल होंगे। जैसे राजकुमार में राज का आर और कुमार का के बड़ा है, कैपिटल है, और क्लास का सी जो है वो कैपिटल है, रूम का भी यहाँ पर आर कैपिटल है और फिर नंबर का कैपिटल है। इसी तरह बी विंग का बी कैपिटल है। तो ये हमें ध्यान रखना है, जो एड्रेस होगा वो भी हमारा लेफ्ट साइड में ही रहेगा। अब इसके बेस पर हम क्वेश्चंस के आंसर देंगे। फर्स्ट क्वेश्चन है व्हाट हैज बीन फाउंड, क्या मिला? तो क्या मिला है यहाँ पर? A sports bag. A sports bag has been found. यहाँ पर व्हाट की जगह पर ही हमें अ स्पोर्ट्स बैग लिखना है और बाकी जो है क्वेश्चन में है हैज बीन फाउंड वैसा का वैसा यहाँ पर आ जाएगा। सेकंड क्वेश्चन है who found the bag, bag किसे मिला? तो यहाँ पर दिया गया है राजकुमार, जो एड्रेस है वो ही हम यहाँ पर राइट डाउन करेंगे। तो हु के प्लेस पर, हु की जगह पर हम राजकुमार को पुट कर देंगे। आंसर होगा Rajkumar found the bag. Next question third, where was the sports bag found? Sports bag कहाँ मिला? तो ये कहाँ मिला था? इन द स्कूल ग्राउंड। तो आंसर होगा हमारा यहाँ पर द स्पोर्ट्स बैग हमारा सब्जेक्ट है और उसके पहले जो हेल्पिंग वर्ब वॉज आया है उसको हम सब्जेक्ट के बाद ले जाएंगे, क्योंकि आंसर में हम सब्जेक्ट के बाद में हेल्पिंग वर्ब को पुट डाउन करते हैं। तो आंसर होगा the sports bag was found in the school ground. Question 4, when was it found? यह कब मिला? तो आंसर होगा इट यहाँ पर सब्जेक्ट है और वॉज यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब, तो पहले आ जाएगा सब्जेक्ट हमारा, it was found yesterday. Question fifth, from where the bag can be collected? Bag कहाँ से लिया जा सकता है? तो यहाँ पर एड्रेस में हम देख चुके हैं कि रूम नंबर 103 बी विंग से हम इसे कलेक्ट कर सकते हैं। तो यही हमारा आंसर बन जाएगा। The bag can be collected from room number 103 B wing. Question sixth, What does one need to know for claiming the bag? Bag मेरा है, इसका दावा करने के लिए किसी को क्या जानने की जरूरत है? तो यहाँ पर ऊपर दिया गया था कि उसे बैग के अंदर जो सामान है, जो आइटम है, उसको डिस्क्राइब करना होगा। तो यहाँ पर आंसर हमारा होगा one needs to know about the items in the bag. One needs to know about the items in the bag. B part है use the following table to answer the questions. अब नीचे एक टेबल दिया गया है और उसी से हमें क्वेश्चंस के आंसर देने हैं। तो यहाँ पर टेबल में बिगेस्ट मैमल और एनिमल है ब्लू व्हेल, और लेंथ यहाँ पर एवरेज में दिया गया है 24 मीटर, वेट मैक्सिमम 190 टन्स। तो इसी तरह नेक्स्ट रिकॉर्ड में क्या है, बिगेस्ट इंसेक्ट है और वो है ओवन अलेक्जेंड्राज बाइंड, जिसकी लेंथ है 8 मीटर एवरेज, वेट मैक्सिमम है 0.012 केजी। नेक्स्ट है biggest land animal African bush elephant, length average है 6 मीटर और वेट मैक्सिमम है 10.4 टन। नेक्स्ट है बिगेस्ट बर्ड एनिमल है यहाँ पर ऑस्ट्रिच और लेंथ एवरेज है 2.1 मीटर और वेट मैक्सिमम है 156.8 केजी। नेक्स्ट है बिगेस्ट एनिमल, बिगेस्ट एनिमल में है जिराफ और लेंथ एवरेज है 5.8 मीटर, वेट मैक्सिमम है 2000 केजी। अब इसी के बेस पर यहाँ पर क्वेश्चंस दिए गए हैं। तो फर्स्ट है what is the name of the biggest mammal, सबसे बड़े मैमल स्तनधारी का नाम क्या है? तो वो है ब्लू व्हेल। ये आंसर्स हमें जो टेबल दिया गया है उसी के बेस पर देने हैं। सेकंड क्वेश्चन है which animal in the table weighs 156.8 KG, तो ये है हमारा 156.8 केजी और ये है ऑस्ट्रिच, तो यहाँ पर आंसर होगा ऑस्ट्रिच। नेक्स्ट है who is the tallest animal, tallest animal कौन है? तो ये हो जाएगा जिराफ। नेक्स्ट है fourth, how long is African bush elephant, जो हमारा अफ्रीकन एलिफेंट है वो कितना लंबा है? तो वो है हमारा 6 मीटर। एवरेज यहाँ पर दिया गया है तो एवरेज है यहाँ पर 6 मीटर। नेक्स्ट है what is the average length of blue whale, blue whale की एवरेज लेंथ क्या है? तो यहाँ पर आंसर होगा 24 मीटर। नेक्स्ट है C part, analyse the graph, graph को एनालाइज करो and answer the questions that follow, और नीचे दिए गए क्वेश्चंस के आंसर दो। तो यहाँ पर ये ग्राफ दिया गया है, ग्राफ में नीचे क्लासेज हैं एक्स एक्सिस पर और एक्स वाइज पर है हमारा नंबर ऑफ स्टूडेंट्स। तो पहला क्वेश्चन है हमारा, how many students are there in class tenth? Class tenth में कितने स्टूडेंट्स हैं? तो यहाँ पर ये स्टूडेंट्स दिए गए हैं बच्चों 35। तो यहाँ पर आंसर होगा हमारा देयर आर, यहाँ पर देयर हमारा सब्जेक्ट है तो इसी से हम क्वेश्चन को स्टार्ट करेंगे। There are 35 students in class tenth. Next है हमारा question second, which class has least number of students? किस क्लास में सबसे कम विद्यार्थी हैं? तो सबसे कम विद्यार्थी हमारे 30 हैं जो क्लास सिक्स के हैं। तो यहाँ पर आंसर होगा class six has least number of students. Third question, which class has maximum strength? किस क्लास की सबसे ज्यादा स्ट्रेंथ है, मतलब किस क्लास में सबसे ज्यादा विद्यार्थी हैं? तो वो क्लास है हमारी क्लास सेवन, क्योंकि इसमें 50 स्टूडेंट्स हैं। तो यहाँ पर आंसर होगा हमारा class seven. Class seven has maximum strength. Question four, which class has students more than class six but less than class ninth? कौन सी क्लास में क्लास छः से ज्यादा विद्यार्थी हैं परंतु क्लास नाइन से कम विद्यार्थी है? तो ऐसी क्लास है हमारी क्लास टेन, जिसमें थर्टी स्टूडेंट्स जो क्लास सिक्स में हैं उनसे ज़्यादा हैं और क्लास नाइन में जो थर्टी एट स्टूडेंट्स हैं उनसे कम है। तो आंसर होगा हमारा class ten. Class ten has students more than class six but less than class ninth. Question fifth, which class has fifty students only? कौन सी क्लास में केवल पचास विद्यार्थी हैं? तो ये क्लास है हमारी क्लास सेवन जिसमें फिफ्टी स्टूडेंट्स हैं। तो आंसर होगा class seven has fifty students only. Students, अब ये Worksheet थ्री हमारी कंप्लीट हो चुकी है और उम्मीद है आपको समझ में आई होगी। और अब आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है और वीडियो को लाइक एंड शेयर करना है। थैंक्स।